Hello friends, myself drsuniltanvar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों बात करते हैं पोस्ट सेप्टोप्लास्टी नोज केयर। क्या हमारा सेप्टोप्लास्टी जो नाक का डीएनएस ऑपरेशन है उसके बाद हमें क्या केयर और ध्यान रखने की ज़रूरत है। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देखिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस आपको समय समय पे मिलते रहें। सो दोस्तों पोस्ट सेप्टोप्लास्टी, पोस्ट सेप्टोप्लास्टी मतलब सेप्टोप्लास्टी मतलब कि नाक के अंदर जो डीएनएस होता है, नाक के पर्दे का टेढ़ापन, नाक की हड्डी का टेढ़ापन, उसको करेक्ट करने के लिए एक जो एंडोस्कोपिक सर्जरी होती है that we call the septoplasty. हमारा अंदर का जो सेप्टम है उसकी प्लास्टी, उसको करेक्शन करना क्यों करते हैं? Just we get blockage free nose, यानी हमारे नोज को ब्लॉकेज फ्री रखने के लिए हम सेप्टोप्लास्टी सर्जरी करते हैं। और बहुत बार क्या है, हम आर्मी एस्पिरेंट, एयरफोर्स या कहीं जाना है तो वहाँ अनफिट हो जाते हैं, उसके लिए भी किया जाता है। अब बात हो गई दोस्तों, वो तो हो गया, हमने सेप्टोप्लास्टी सर्जरी भी करा लिया। सर्जरी के बाद के अंदर चालू होता है, पहली बात सर्जरी के बाद जब पेशेंट वार्ड में आता है तो उसके नोज़ में दोस्तों एक पैकिंग लगाई जाती है। आ, बहुत बार क्या है कि पैक जो है वो आ, गॉज के भी होते हैं। आजकल जो जो पैकिंग्स होती हैं वो एक मेरोसिल होता है, वो आ, वो अच्छा होता है। बेसिकली उसको एक स्पंज होता है, उस स्पंज को बीटाडिन में डाल के नोज में स्वेल कर दिया जाता है, just for getting the haemostasis, कि नोज में कोई ब्लीडिंग या ऐसा नहीं हो। वो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए होता है। आपके दिमाग में बहुत सारे पेशेंट्स के मिथ होता है कि जब हमें मेरोसिल लगा दिया जाता है तो it's so traumatic and yes, थोड़ा बहुत क्या है कि हमारा नोज़ ब्लॉक कर देते हैं तो हमें थोड़ा सा लगता है, बट वो कुछ टाइम में सेटल हो जाता है। हमें माउथ ब्रीदिंग करनी होती है, ओके। एंड दूसरा कि जो माउथ ब्रीदिंग करते हैं तो हमारा थोड़ा मुंह ड्राई होता है, इसलिए बार बार हमें क्या है लिक्विड्स जो है वो लेते रहना चाहिए। दोस्तों जब हमारे चौबीस घंटे हो जाते हैं, सपोज आप मंडे को आए, मंडे को सर्जरी की, तो हमें ट्यूसडे को रख के वेडनेसडे को मॉर्निंग में वो नोज़ का पैक निकाल दिया जाता है। जब नोज़ का पैक निकाल दिया जाता है उसके बाद जब आप घर जाते हैं, सबसे मेन बात आपको एक मास्क ज़रूर लगाना है दोस्तों, क्योंकि नोज़ क्या है थोड़ा सेंसिटिव हो जाता है। आप बाइक पे जा सकते हैं, आप फ्लाइट जर्नी कर सकते हैं, आप ट्रेन में जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप मास्क ज़रूर लगाएं जिससे नोज़ क्या है सेंसिटिव होता है तो आपको प्रॉब्लम नहीं हो। इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या है कि नोज़ के अंदर जब नोज़ से जब हम घर जाते हैं, हल्का फुल्का कोई ब्लीडिंग या कोई ऐसा हो, उसके लिए भी हमें नहीं घबराना है। पोस्ट सेप्टोप्लास्टी जो है, क्योंकि ये जो सर्जरी है the entirely endoscopic, nothing from the outside, बाहर से किसी को ये विजिबल नहीं होता कि हमें कोई सर्जरी कराया या कुछ भी, कहीं पे बाहर से कोई चीर फाड़, टाँका पट्टी, दर्द निशान, नथिंग, कुछ भी नहीं होता, सारा एंडोस्कोपिक होता है, ओके। बट इसमें क्या है कि कुछ टाइम पे नोज को पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में हमें नोज का क्लीनिंग मैंडेटरी है, क्योंकि नोज में क्या होता है कि क्रस्ट बनती है, क्रस्ट मतलब खरूंट, नाक में हमारे खरूंट बनते हैं, वो खरूंट क्या करते हैं नोज को ब्लॉक कर लेते हैं। तो इसलिए क्या है उसके लिए आपको क्या है कि दो तीन दवा होते हैं, एक लिक्विड पैराफिन होता है जो आप जो इंक ड्रॉपर से आप दो बूंद इधर दो बूंद इधर डाल के पाँच मिनट वेट कर लिया, उसके बाद में आपने क्या किया कि जो एक एल्कलाइन नेजल वॉश होता है, वो नेजल वॉश मतलब उसमें बेसिकली सोडियम हाइड्रोक्साइड केमिकल होता है। सो वो एक नॉर्मल स्टाइल थोड़ा सा वाटर में मिला के उसके साथ एक जो है वो बल्ब होता है, सो उसमें वो पानी लेके nose में आपको यूँ जैसे जल नीति करते हैं ऐसे लगाना होता है। पानी इधर से गिर जाएगा, ऐसे इधर से इसमें गिर जाएगा, फिर आपको ऐसे, क्यों? क्योंकि वो nose में जो हमारा खरोंट होता है, जो क्रस्ट आता है, वो क्लीन हो जाए। वो सोडियम हाइड्रोक्साइड उस क्रस्ट को डी अटैच कर देता है, वो हमारा nose क्लीन हो जाता है। एंड लास्ट में जो भी what ever you have the आप फिर जो DOCTOR ने प्रिस्क्राइब किया है नेजल डिकंजेस्टेंट ड्रॉप और ट्रेविन नेजोसॉफ्ट what ever you have, वो हमें nose में डालना। सो ये दो बार हमें दोस्तों, दो बार ये क्लीनिंग मॉर्निंग और इवनिंग हमें अच्छे से करनी है। अच्छा, बहुत बार दोस्तों nose में कोई क्रस्ट हटता है तो हल्का फुल्का ऊजिंग या ब्लीडिंग है तो नेवर पैनिक। अगर किसी को है तो हमारे nose को ऐसे पिंच कर लेना चाहिए, लेटाना नहीं चाहिए। जो दोस्तों यूजुअली हमारा क्या होता है, अगर किसी को ब्लीडिंग हुआ हमने उसको लेटा दिया पेशेंट को, लेटाने के बाद वो पेट में चला जाता है एंड फिर कई बार वोमिट होता है, तो वी आर मोर पैनिक। हमें क्या करना है, लेटाना नहीं है, हमें पेशेंट को यूँ फॉरवर्ड बेंडिंग करके और nose को यहाँ से पिंच कर लेना है 10 से 15 मिनट में। यूजुअली क्या है, रुक जाता है और आप अपने जो रिगार्डिंग DOCTOR से डिस्कस कर सकते हैं। सो एक हो गया nose क्लीनिंग, आपको प्रॉपर 10 डेज तक nose क्लीनिंग करना है। दोस्तों खाने पीने में अगर बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें और बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें हमें नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यूजुअली क्या होता है, जब हम डीएनएस की सर्जरी करते हैं तो नाक के अंदर कोई हड्डी का नुकीलापन, जिसको हम स्पर बोलते हैं, जब उसको क्लीन करते हैं, जब उसको हम हटाते हैं तो थोड़ा सा हमारा सॉफ्ट पैलेट है, टीथ है, वो सेंसिटिव हो जाते हैं। तो इसमें बहुत ठंडी चीज़ें हैं वो नहीं लेनी। आप लिक्विड है, सेमी लिक्विड है, वो ले सकते हो। बहुत सारे लोगों के सवाल होते हैं, सर मेरे को खट्टा खा सकता हूँ, मैं नहीं खा सकता हूँ, सर मैं दूध पी सकता हूँ। यस दोस्तों, बिकॉज हमें एनर्जी चाहिए। जब हमारे एनर्जी नहीं होगी तो हमारी हीलिंग नहीं होगी। आप खट्टा ले सकते हैं, उसमें विटामिन सी होता है, मौसमी, नींबू, नारंगी, वॉट आप ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए बिल्कुल डरने की। यस, बट आपको क्या है, नॉन वेज है, बहुत जो है वो चबाने की चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा जो है तीखी चीज़ें हैं, just try to avoid it. बहुत बार क्या एसिडिटी होती है, वोमिटिंग होती है, क्योंकि पोस्ट ऑपरेटिव क्या होता है कि कुछ इंजेक्टेबल्स, मेडिकेशंस ऑलरेडी आपको दी जाती हैं, तो ऑलरेडी उनके कारण भी कई बार एसिडिटी हो जाती है। बट मेडिकेशंस के साथ अगर आपको थोड़ा सा जीआई प्रॉब्लम भी है, पेट की प्रॉब्लम भी होती है, तो आप फ्रेश कर्ड ले सकते हैं, फ्रूट्स ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, छाछ, लस्सी, ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं। सो दोस्तों ये है नॉर्मल केयर रिगार्डिंग जो है वो आ, बहुत बार क्या है, कुछ लोगों के nose के जो है डीएनएस आगे के पार्ट में होता है। आगे के पार्ट मतलब अगर पेशेंट ऐसे करके देखा था, अगर उसको यहाँ पे उसको फील होगा एक, that is the caudal septum deviation, मतलब कि जो आगे का जो पार्ट है वो डीएनएस होता है, तो उसको करेक्ट किया जाता है। तो उसका एक मेथड होता है, पॉकेट बना के ऐसे जो है उसको अंदर डाल दिया जाता है। बट उसके बाद कई बार यहाँ के अंदर वाइक्रिल सूचर्स होते हैं, तो उनमें इन्फेक्शन नहीं हो जाए तो जस्ट नियोस्प्रिन सिंपल ऑइंटमेंट आपको nose में हल्का सा अंदर लगा लेना है, जिससे क्या इन्फेक्शन नहीं हो। दोस्तों एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत बार पेशेंट्स की हैबिट होती है nose को क्लीन करने की, वो अपने हैंकी से और कॉटन से nose को बार बार clean, this is the bad habits, क्योंकि these things are not sterile. बहुत बार क्या nose में इन्फेक्शन हो जाता है, इसलिए वो सब चीज़ ना यूज में ले और nose को प्रॉपरली जो है वो आप ज़्यादा अगर आपको क्लीन करना है, एक क्यूटिप जो ईयरबड आती है उसमें ऑइंटमेंट लगा के आपको nose के अंदर लगा लेना है। सो दोस्तों these are the important care regarding the D N S after the D N S surgery, जो हमारी सर्जरी को अच्छे से हीलिंग फेज में जो है वो बना सकती हैं, सक्सेसफुल बना सकती हैं। So I think this information regarding the post septoplasty care is important for you. You can share to your friends and colleagues just to create awareness regarding the post septoplasty. Thank you.